वेदिक इस्टिटूट और फार्मा सिर्टिकल एदूकेशन और रिसर्ट अवेश प्रारंब रिफार्मा, वीफार्मा, एमफार्मा, लैप, लाइब्रेडी, स्मार्ट क्लास्रूम और सभी चात्र चात्राओं को स्कॉलर्शिप यह जमुक कश्मीर नहीं है बलकि दत्याश शिवपूरी का इलाका है दोपहर तक तेज धूप खिली रही लेकिन दोपहर के बाद आसमान में घंखोर घटाय चाने लगी इसके बाद तीज बारिश शिरू हो गई, देखते ही देखते सड़कों पर बर्फ की चादरे बिच गई जिगना शित्र के कई गाओं में उला वरिष्टी की खबरी हैं, इसमें कई किसानों के फसलों को नुकसान पहुचा है दतियाश शहर में भी जोरदार आंधी चली, इससे सड़कों पर लोगों का चलना मुश्किल हो गया मौसम विभाग के अनुसार फिलहाल मद्यवर्देश में बारिश का दौर चलना है, ओला वरिष्टी का सिलसला भी चलेगा गोना रायसिन समेट का इस जलो में आईमडी का अलर्ट जारी किया है राजधानी भोपाल और इंदौर समेट प्रदेश भर में कई जगों पर तेजवाओं के साथ जोरदार बारिश देखने को मिली ओला वरिष्टी से कई जगों पर सड़कों ने सफेद चादर उड़ ली और नजारा कश्मीर की तरह खुबसूरत हो गया शानिवार को भी कई जगों पर बारिश का अलर्ट जारी किया गया है दरसल पश्यमी विक्षूब्स के सक्रिय खुनी से मद्धिवर्देश में मौसम का मिज़ाज बदला हुआ है साइक्लोनिक सर्कुलेशन और ट्रफ लाइन गुजरने की वज़ह से बारिश ओलो का स्ट्रॉंग सिस्टम सक्रिय है जिसके वज़ह से मद्धिवर्देश में बारिश हो रही है कहीं आंधी तूफान ने तांडो मचाया है तो कहीं बारिश और ओला वरिष्टी का कहर देखने को मिल रहा है पिछले 24 गंटे के दोरान देवास, उज्जैन, रतलाम, विदीशा, उमरिया, नर्मदापूरम, हर्दा और खरगौन समित का इस जलो में तेज हवाओं और आंधी के साथ जोरदार बारिश देखने को मिली मौसम विभागने चिंदवाडा, विदीशा, अनुपपूर, अशुकनगर, बैतुल, नर्मदापूरम, सिहोड, नरसिंगपूर, सागर, डिंडौरी, रायसेन और गुना में तेजवा के साथ जोरदार बारिश के संभावना जताई गई है वही मौसम विभागने राजगड, मंडला, निवाडी, पन्ना, टीकमगड, सतना, सैडौल, शाजापूर, शोपूरकला, शोपूरी, खंडवा, छतरपूर, दमो, दतिया, देवास, गौालियर, हरदा, कटनी, जबलपूर और इंदौर जिलो में कहीं कहीं हलकी बारिश के संभावना जताई है झालियर, हमदु कहीं हुए झालियर, हमदु कहीं है